अलग दिखना और अलग होना, इन दोनों में बहुत बड़ा अंतर है। हम कहीं किसी विशेष जगह गए, पहनावा किस तरह का है, वो समारोह किस व्यक्ति विशेष का है, हमारे से उसका कितना जुड़ाव है और हम उसी आधार के अटायर्स के साथ में गए हैं, तो वहाँ अलग दिख रहे होंगे। ड्रेसिंग सेंस अच्छा है, हम अलग दिख सकते हैं। भाषा में शब्दों का प्रभाव अलग तरीके से है, हम अलग दिख सकते हैं। समूह के भीतर एक अलग पहचान हल्के फुल्के तौर पर बन सकती है, किंतु अलग होना इसके उलट बिल्कुल अलग स्थिति है। आप देखिए, इस यात्रा में व्यक्ति को कई बार विद्रोह का सामना करना पड़ता है। ऑफिस में शाम का समय होता है, कुछ लोग आलस्य की प्रवृत्तियों के साथ में होते हैं, किंतु एक व्यक्ति विशेष जो समय ऑफिस का है उसके बाद में भी जुटे रहता है। ये उसके शुरुआती दिन की स्थिति नहीं है। उसकी यात्रा जब तक उस कार्यालय के अंदर चली तब तक वो उसी रूटीन के साथ में चला। ऑफिस का समय साढ़े नौ बजे का है, वर्षों से एक भी दिन देरी नहीं हुई, तो इसका अर्थ यह है कि वो व्यक्ति अलग दिख नहीं रहा है, वो अलग है। उसकी विलक्षणता लोगों को बहुत गहराई से प्रभावित कर रही है। और अलग होने की जो यात्रा है वो नितांत है, निजी है, अनुशासन मांगती है। कई बार विद्रोह को स्वीकार करने की प्रवृत्ति के साथ में भी व्यक्ति विशेष को लेकर चलती है और कई बार ऐसी स्थितियां भी निकल कर आती है जहां पर व्यक्ति बिल्कुल खुद को अकेले खड़े हुए पाता है। और ये जो अलग होने वाली स्थिति है, आप देखिए, मन को एक अलग तरीके का संतोष देने वाली होती है। मन के भीतर के आभा मंडल को एक नई जागृति देने वाली होती है। और इसी जागृति के साथ में चलते हुए, इसी स्थिति के साथ में चलते हुए व्यक्ति अलग होने की ओर चलता है और अलग होने की ओर चलते हुए स्वयं को एक अलग आधार के साथ में भी लेकर चलता है, जहां लोग उस व्यक्ति से मिलकर ये कहते हैं कि आपका सम्मान है, आपका सम्मान इस वजह से है कि हम उस समय झुक गए थे, किंतु आप नहीं झुके। आप इतिहास की चर्चा कर लें, किसी और स्थिति की चर्चा कर लें, जिस व्यक्ति ने अपनी सोच पर काबिज रहने का प्रयास किया अंत तक, वो व्यक्ति अलग रहा और अलग स्वरूप के साथ में ही पहचाना गया। तो अलग दिखने की यात्रा और अलग होने की बहुत लंबी यात्रा, दोनों में फ़र्क है। हम किस और अपने जीवन को लेकर जाते हैं, ये वैयक्तिक स्तर पर निर्भर करने वाली स्थिति है।
हम आपके सम्मुख यहाँ 16 नवंबर 2021 का dainik rashifal लेकर हाजिर हुए हैं। चंद्रमा की स्थितियां आज रात आठ बजकर तेरह मिनट तक मीन राशि स्थान में रहने वाली होगी। सूर्यदेव वृश्चिक राशि स्थान में आज के दिवस में ही प्रवेश कर जाएंगे। कार्तिक मास शुक्ल पक्ष अपने पूर्णाहुत की ओर अग्रसर है, तो वहीं पर हम dainik rashifal की शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ में। नौकरी पेशा जीवन में मंगलवार के इस दिवस विशेष में बड़े निर्णय लेने से बचिएगा। तो वहीं व्यवहारिक आधार के ऊपर आपको लग रहा था कि कोई व्यक्ति विशेष बारंबार आपको परेशान कर रहा है और उसके साथ में आप जुड़ाव बहुत गहराई से महसूस नहीं कर पा रहे हैं, तो वहाँ इग्नोरेंस की अप्रोच को अपनाकर चलने का प्रयास करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। विदेश संबंधी कार्यों में तेज़ी की संभावना बनी हुई है। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज में आज निवेश की ओर उसी समय बढ़ें जब आप अपने लिए पूरी ही स्पष्टता को यहाँ पर बना चुके हों। हवा का रुख कामकाजी जीवन में किस ओर है उससे दूर हटकर लंबे समय के लिए हमारे लिए कहाँ पर बेनिफिट रहेगा वहाँ से जुड़ने की ज़रूरत रहेगी। छोटी-छोटी यात्राओं से संबंधित कामकाज आज आपको मेजर लेवल के बेनिफिट की ओर लेकर जा रहा है। भाग्य यहाँ पूर्ण रूपेण आपको सहयोग देने वाला रहेगा और वहीं प्रबंधन संबंधी कामकाज में बड़े निर्णय की ओर आज आप आसानी से गमनशील हो सकते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए ये दिवस विशेष आर्थिक लाभ लेकर आ रहा है। इसी के साथ में आप ये भी देखिएगा कि जो लंबे समय से अटके हुए और रुके हुए कार्य थे वहां पर भी पुनः तीव्रता निकल कर आ सकती है। ये एक पॉजिटिव इंडिकेशन आपके लिए रहेगा। तो वहीं अब इस बात पर भी गौर कीजिएगा कि शेयर मार्केट संबंधी कामकाज हो, निवेश की कोई भी अन्य प्रक्रिया हो, जैसे और आप बढ़ना चाहते हैं, ये समय आपके लिए सहयोगी बना हुआ है। शुक्र प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप खान पान पर पूर्णतया नियंत्रण और रख कर चलने का प्रयास करें और वहीं आप ये भी देखें कि क्षमताओं से अधिक कार्य हाथ में लेने से बचें, स्वास्थ्य पर उसका गहरा असर पड़ सकता है। आज शारीरिक स्तर पर हल्के फुल्के आराम की आवश्यकताएं भी रहेंगी। आप हमेशा अपनी एक्टिव अप्रोच के साथ में चलते हैं। आज जो यह दिवस मिल रहा है थोड़े से गैप को आपके लिए मेंटेन करेगा। ये स्वास्थ्य के लिए ऊर्जा प्रदायक है। मंगलवार के इस दिवस विशेष में उस ऊर्जा को भी अपने साथ आप बनाकर रखें।
थ्रॉट इन्फेक्शन को रिलेट करती हुई प्रॉब्लम से आपको यहाँ पर सावधान रहना चाहिए। साथ ही साथ में एकादश भावस्थ चंद्रमा की स्थितियाँ ये इंडिकेशन भी देने वाली होती है। तो वहीं मिथुन राशि, आप मैनेजमेंट संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में जुड़े हुए हैं या फिर आप टेक्निकल वर्क के साथ में अपनी पोजीशंस को एस्टेब्लिश करके लंबे समय से चल रहे हैं, इन दोनों ही क्षेत्रों के अंदर व्यवस्थित वृद्धि आपके लिए यहाँ पर बनती हुई नजर आती है। कोई भी नई अपॉर्चुनिटी सामने हो तो उसको भी आप अपनाकर चलने का प्रयास कर सकते हैं। आजीविका का कोई भी नया माध्यम आप यदि यहाँ पर विकसित करना चाहते हैं, ये समय श्रेयस्कर है, किंतु जोखिम भरी स्थितियों से भी सावधान रहने का पूरा पूरा प्रयास आप ज़रूर कीजिएगा। और वहीं आपसे हम निवेदन करेंगे कि जिस मानसिक सुख की तलाश में आप लंबे समय से थे, वो यहाँ पुनः आपको निरंतरता के साथ में कामकाज में ही मिलने वाला होगा। गृहस्थ और संतान पक्ष के साथ संबंधों में पूर्णतया आप खुद को बांध कर चलने का प्रयास करें। वहाँ पर जितनी सहृदयता बनेगी उतना ही आपको संतुष्टि का भाव मिलता चला जाएगा। और वहीं भूमि संबंधित कार्य हो या फिर कंस्ट्रक्शन संबंधी कार्य, किसी भी बड़े निर्णय में आपको रुकने और थकने की आवश्यकताएं नहीं है। कर्क राशि के जातकों के लिए यहाँ यदि कोई भी इंटरव्यू कॉल सामने है, आप इसको एक बड़ी अपॉर्चुनिटी के रूप में ले सकते हैं। तो वहीं सुबह सुबह कुछ ऐसे कार्य सामने आ सकते हैं जिनकी प्रायोरिटी डिसाइड नहीं थी। एक बार स्वयं एनालाइज करें उस और बढ़ना है या नहीं। यदि आपको लगता है कि जो कार्य सामने है उसकी प्रायोरिटी उस स्तर पर नहीं है, तो वहाँ से आप थोड़ी सी दूरी बनाकर चल सकते हैं। रचनात्मक क्षेत्र में प्रगति की आधारशिला आपके लिए बहुत अच्छे से स्थापित रहेगी। भाइयों और मित्रों का सहयोग तो बना हुआ है, किंतु कोई भी ऐसा तथाकथित मित्र जिसके साथ संबंध बहुत लंबे नहीं थे, वहाँ से आपको थोड़ी सी संभलने की ज़रूरत रहेगी। और वहीं कर्क राशि के जातकों से हम निवेदन करना चाहेंगे कि जो आध्यात्मिक चिंतन का प्रवाह आपको आपके मन के भीतर मिलता चला जा रहा है, उससे और गहराई से आप जुड़ते चले जाइएगा। एजुकेशन को रिलेट करते हुए फील्ड स्पेसिफिक के अंदर जिस डेवलपमेंट को आप देखना चाह रहे थे, वो डेवलपमेंट यहाँ बहुत अच्छे से आपके सम्मुख रहने वाला रहेगा।
सिंह राशि के जातकों के लिए रिसर्च संबंधी कामकाज के अंदर यहाँ पर यह दिवस विशेष वृद्धि के सारे ही संकेत सम्मुख रखने वाला होगा। तो वहीं यात्राएं इस समय अंतराल में टाली जाती हैं तो ज़्यादा अच्छा है। नौकरी पेशा जीवन में आकस्मिक तौर पर मानसिक तनाव भी सामने निकल कर आ सकते हैं, उससे कैसे पार पाना है, योजनाबद्ध सिरे के साथ में उन सारी स्थितियों को आप अंकित करके चलने का प्रयास ज़रूर करें। कोई भी नया अवसर आ रहा है, उसमें फैसिनेशन कितनी है और उसमें प्रिसाइज लेवल की कैलकुलेशन कितनी है, इन दोनों ही फ्रेम्स को सेग्रीगेट करके चलने की रिक्वायरमेंट रहेगी। और वहीं हम आपसे ये भी निवेदन करेंगे कि मेटल संबंधी कामकाज में किसी भी बड़े निवेश की ओर जा रहे हैं या फिर कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज में भी आप हैं और उस ओर बढ़ने के बारे में सोच रहे हैं, निवेदन है कि यहाँ अपनी रफ्तार को थोड़ा सा कम करके चलने का प्रयास आप ज़रूर करने वाले रहें। और वहीं आप ये भी देखिएगा कि यदि मार्केटिंग संबंधी कामकाज में है या फिर आपको पब्लिक रिलेशंस के साथ में डील करना होता है, जो आप कह रहे हैं उसके पीछे की तथ्यात्मक स्थिति क्या है उसको अपने साथ लेकर चलिएगा। जितना आप फैक्टफुल रहेंगे अपनी ज़ुबान के साथ, उतना ये दिन श्रेष्ठता को निर्मित करता चला जाएगा। वहीं कन्या राशि के जातकों के लिए ये समय विशेष व्यापारिक स्तर के ऊपर श्रेष्ठतम अनुभवों को सम्मुख रखने वाला होगा। यहाँ आत्मविश्वास की एक अनूठी झलक देखने को आज भी मिल रही है, जो पिछले दिन भी बरकरार थी। रात्रि अंतराल के अंदर कामकाजी जीवन की भागदौड़ और निर्णय से बचे। चंद्रमा की स्थितियां वहां पर परिवर्तित हो रही है। कोई भी कीमती वस्तु, गैजेट आदि आप कैरी कर रहे हैं तो वहां पर भी अपनी पूरी ही पैनी निगाह बनाकर रखिएगा। यात्रा आवश्यक है तो किसी व्यक्ति विशेष को साथ में लेकर चलने का प्रयास आप ज़रूर करने वाले हों। कन्या राशि के जातकों के लिए यहाँ पर क्षमताओं से अधिक कामकाज में हाथ डालना दुष्कर हो सकता है। इसी वजह से जो कार्य सामने है उसके साथ में ही जुड़ने की स्थितियों को आप रखिएगा। किसी भी रिलेशन के साथ में आप चल रहे हैं तो छोटी-छोटी बातों के साथ में जो कई बार दुराव निकल कर आते हैं उससे कितनी दूरी रखकर आप चल सकते हैं, ये स्पष्टता अपने साथ में जोड़ने की पूरी-पूरी ज़रूरत आज आपके लिए यहाँ पर बनी हुई। वहीं कन्या राशि के जातकों के लिए कमीशन संबंधी कामकाज में यह दिवस विशेष नैसर्गिक आधार पर बेहतरी को देने वाला होगा और वहीं सर्वांगीण लाभ के सिरों में वृद्धि है। शेयर मार्केट संबंधी कामकाज हो या अन्य निवेश की कोई भी विधा बेहतरी आपको देती चली जा रही है।
शुक्र प्रधान तुला राशि के जातकों के लिए यहाँ पर स्वास्थ्य में श्रेष्ठता के आधार जो लंबे समय से बने हुए थे उसमें कमी आ सकती है। इसी वजह से कोई भी यात्रा करनी है, किसी भी कामकाज में कमिटमेंट करना है, जब तक आप सेहत को लेकर पूरे तरीके से संबल प्राप्त नहीं करें तब तक हामी भरने से आप बचें। ऋण संबंधी स्थितियों में भी कोई भी बड़ा निर्णय लेना यहाँ दुविधाओं को जन्म देने जैसा हो सकता है। तो वहीं पर शत्रु जो लंबे समय से आपको घेरे हुए थे, आज भी वो आपको मानसिक तौर के ऊपर कहीं ना कहीं विचलित कर सकते हैं, उनसे संभलने की आवश्यकताएं रहेंगी। और वहीं कोई भी नया इंटरव्यू कॉल आ रहा है, आप अपनी कैलकुलेशन के साथ में जितना अच्छे से बढ़ेंगे कि उस तरफ जाना है या नहीं, उसमें बेहतरी है। सुबह सुबह की ऊर्जा का इस्तेमाल करने का प्रयास आप ज़रूर करने वाले हों। तो वहीं शुक्र प्रधान राशि के जातकों से हम निवेदन करना चाहेंगे कि यहाँ पर दोस्तों और भाइयों के भरोसे कोई भी काम आज रखते हैं आप, तब भी उनके साथ में एक तरह से प्रेजेंस को भले ही वर्चुअल बेसिस के साथ में ही हो, एस्टेब्लिश करके चलने का प्रयास ज़रूर करने वाले रहें। इसी के साथ सर्विस इंडस्ट्री संबंधी कामकाज के अंदर यह समय व्यापक स्तर पर आपको बेहतरी देने वाला हो सकता है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यह समय क्षमताओं से बेहतर आधार को सामने निर्मित करने वाला होगा। शेयर मार्केट संबंधी किसी भी निवेश की ओर जाना चाहते हैं, ये दिन श्रेयस्कर है। आध्यात्मिक चिंतन में पूर्णता बनी हुई है, तो वहीं पर नौकरी पेशा जीवन के अंदर जिन रिफ्लेक्शंस में इतने लंबे समय से पॉजिटिव साइड आपको नहीं मिल रही थी, वहाँ पर भी ये समय विशेष आपके सम्मान में और आपकी स्वीकारोक्ति की जो स्थितियाँ वहाँ पर बननी चाहिए उसमें वृद्धि करने वाला रहेगा। और वहीं आप ये भी देखिएगा कि जिस भी कामकाज के अंदर आप और अधिक गहराई से जुड़ना चाहते हैं, अन्वेषण की स्थितियों को अपनाना चाहते हैं, उस लिहाजा भी ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा सहयोगी रहता हुआ नजर आ रहा है। यहाँ संतान पक्ष और गृहस्थ के साथ में संबंधों में और अधिक मधुरता बढ़ती हुई दिखाई देगी, जो कहीं न कहीं आपको और ज़्यादा संबल देने वाली होगी। जब घर परिवार का सहयोग साथ में हो और आप किसी भी बड़े निर्णय की ओर जा रहे हो, तो आप ये माने कि एक ईश्वरीय संकेत आपके साथ में है, जिसके साथ आपको गतिमान ज़रूर होना चाहिए।
धनु राशि के जातकों के लिए यहाँ अज्ञात भय संबंधी स्थितियां परेशान करने वाली हो सकती है, उससे आप संभलें। तो वहीं पर चंद्रशेखर अष्टकम का पाठ करना, हनुमंत उपासना के साथ में दिवस को आगे बढ़ाना ज़्यादा श्रेयस्कर रहेगा। लेखन संबंधी कामकाज में आपकी सोच के साथ में आज वो पैनापन नहीं चल रहा है, वो एकाग्रता विचारों के साथ में नहीं चल रही है जिसकी आवश्यकता होती है। उस स्थिति से थोड़ा सा आप संभल कर चलने का प्रयास करें। कोई भी कमिटमेंट आपका है तो उसके अंदर थोड़ी सी देरी रह सकती है। कोई भी व्यक्ति वाचाल प्रकृति का है, बहुत ज़्यादा बोलता है और आपको कई बार ऐसी बातों में ज़बरदस्ती शामिल कर देता है जहाँ से आपका कोई सरोकार नहीं है, वहाँ से भी आज आपको संभलने की ज़रूरत है कि उस व्यक्ति के साथ बहुत ज़्यादा जुड़ाव स्थापित करने से बचिएगा। और रचनात्मक क्षेत्र में प्रगतिशीलता संभावित तौर पर आपके लिए बहुत अच्छे से नजर आ रही है। और वहीं बृहस्पति प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि आप यदि आजीविका का कोई भी नया माध्यम विकसित करना चाहते हैं, एक से दो दिन रुकें, उसके बाद निर्णय की ओर जाना आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और वहीं पर आप ये भी देखें कि जब आत्मविश्वास की कमी हो तो अनुभव के सहारे व्यक्ति को चलना चाहिए। आपको मालूम है जो भी कह रहे हैं उसके अंदर इतना कॉन्फिडेंस नहीं है, एक्सपीरियंस क्या रहा है उसको लोगों के सम्मुख रखना ज़्यादा बेहतर रहेगा। शनिदेव प्रधान मकर राशि के जातकों के लिए ये समय पराक्रम में वृद्धि करने वाला होगा और परमार्थ संबंधी कार्यों में भी आपका जुड़ाव बढ़ता चला जाएगा। जब आपका नाम एक ख्याति के स्तर को प्राप्त कर रहा हो और आप उसी रफ्तार के साथ में जब चल रहे हों तो आपके कर्म की जिम्मेदारी और अधिक बढ़ जाती है और वहीं से अर्थ संपन्नता के स्तर और आधार भी निकल कर आने वाले होते हैं। ये स्पष्टता यहाँ आपके सम्मुख बनी हुई है। वहीं आप ये देखिएगा कि आप यदि कंस्ट्रक्शन संबंधी कामकाज, लॉजिस्टिक्स संबंधी किसी भी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्ति हैं तो इस समय अंतराल में ये स्पष्टता अपने साथ में आप ज़रूर लेकर चलने का प्रयास कीजिएगा कि भागदौड़ अंततोगत्वा इस दिवस विशेष में परिणामों के साथ में भी जोड़ने वाली रहेगी। किसी भी नई डील को फाइनलाइज करने की ओर जा रहे हैं, बिल्कुल श्योर है, तो फिर अब रुकने और थकने की आवश्यकता है दूर दूर तक भी नहीं है। इस मूल मंत्र को अपने साथ आप बनाकर ज़रूर रखिएगा। शनिदेव प्रधान राशि के जातकों को चाहिए कि जब आप सर्वांगीण लाभ के अंदर बहुत अच्छे से वृद्धि देख रहे हो तो फिर कहीं पर भी अटकाव और भटकाव की स्थितियों को अपने साथ में लेकर चलने से आपको बचना चाहिए।
कुंभ राशि के जातकों के लिए यहाँ पर धनागमन में वृद्धि रहेगी। कामकाजी जीवन में बढ़ोतरी जो आपको यहाँ पर मिली है उसमें कहीं पर भी आप रिएक्टिव नहीं हो, सहज तौर पर उसके साथ में स्वीकारोक्ति बनाकर रखें। कोई भी कमिटमेंट करने की ओर जा रहे हैं, एक से दो बार पहले विचार कर लें, फिर ही आप उस तरफ जाएं। अपनों को नाराज़ करने से यहाँ पर आप बचिएगा। तो वहीं पिता की सेहत के साथ में जो भी दुविधाएं बनी हुई थी उससे भी आज आपको थोड़ा सा संभलने की ज़रूरत रहेगी। यहाँ कुंभ राशि के जातकों के लिए एक प्रमुख बात ये भी निकल कर आती है कि रिसर्च संबंधी कामकाज के अंदर व्यवस्थित वृद्धि के सिरे जब आपके लिए नजर आ रहे हो तो वहाँ पर भी अपनी पोजीशंस को और गहराई से एस्टेब्लिश करके चलने का प्रयास आप ज़रूर करने वाले रहें। यही वो समय अंतराल है जहाँ पर आप गृहस्थ के साथ किसी भी कामकाज की शुरुआत कर सकते हैं। लगता है कि दो से तीन साल बाद नौकरी छोड़नी है, उसकी नींव आज रखनी है, उस लिहाजा ये दिन आपके लिए श्रेयस्कर रहेगा। ऐसी शुरुआत मन माफिक स्थितियों को निर्मित करने वाली होगी। विदेश संबंधी कार्यों में जिन संकेतों की बेहतरी के साथ आप चलना चाह रहे थे वो भी आज आपके साथ में स्थापित रहेंगे। और वहीं पर जो आप किसी भी भाषा संबंधित कामकाज के साथ में या फिर वक्ता संबंधित क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ाव रख रहे थे, अवसर तीव्रता से आएंगे और निकल भी सकते हैं, उनको थामने की पूरी पूरी ज़रूरत आज रहेगी। मीन राशि के जातकों के लिए आज आत्मविश्वास में तो वृद्धि है, किंतु शाम के समय के बाद अति आत्मविश्वास से बचिएगा। एक हम विश्वास से कहते हैं कि ये कार्य हो जाएगा, एक हम कहते हैं हो ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों में अंतर है। यही आत्मविश्वास और अति आत्मविश्वास की निशानी है, इसे संभलने की ज़रूरत है। वहीं पर आप ये भी देखिएगा कि जो यहाँ स्वास्थ्य को लेकर आप चिंताएं महसूस कर रहे थे उसमें अब धीरे धीरे कमी आती चली जाएगी, वहाँ से इतने दुविधा के स्तर आपके लिए नहीं है। यहाँ आप ये भी देखें कि लॉजिस्टिक संबंधी कामकाज, ट्रांसपोर्ट संबंधी कामकाज या कोई भी ऐसा कार्य जो कि स्पेसिफिक लेवल के ऊपर शनिदेव प्रधान आधार के साथ भी जुड़ा होता है, वहाँ से भी बेटरमेंट के फोल्ड निकल कर आ सकते हैं। इसी के साथ आप अपने कामकाजी जीवन में इस बात पर भी गौर करें कि नए संबंध जुड़ने वाले हो सकते हैं। यहाँ आकस्मिक तौर पर ऑफिस की ओर से कोई भी ऐसा कामकाज मिल सकता है जिसके लिए यात्रा करनी पड़ सकती है, उसके लिए तैयार रहें। आपने शेयर मार्केट संबंधी क्षेत्र के अंदर अभी-अभी किसी कदम ताल को आगे बढ़ाया है तो वहाँ पर भी इस समय विशेष सपोर्टिव बेस को क्रिएट करने वाला रहेगा।
आपसे निवेदन है कि यहाँ ऋण देने और लेने से पूर्णतया आपको बचना चाहिए। वहीं शत्रुओं पर हावी होने का प्रयास आप बिल्कुल भी नहीं करें। जिस रूटीन के साथ में चले हैं उसी रूटीन के साथ में आप चलते चले जाएं। वहाँ से हावी होने की प्रवृत्तियों को अपनाना या फिर उस व्यक्ति को ज़बरदस्ती झुकाने के बारे में सोचना ये कतई सही नहीं है। उससे आपको मुक्त होकर अपनी यात्रा तय करनी चाहिए। तो ये था 16 नवंबर 2021 का dainik rashifal. हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।